Good morning everyone. Continuing with our next topic, adjustment after closing the accounts. कई बार जब आप पार्टनरशिप फर्म के अकाउंट्स क्लोज कर चुके हैं, फाइनल अकाउंट्स आप क्लोज कर चुके हैं, उसके बाद आपको पता चलता है कि आपने अकाउंट्स में कुछ गलती कर दी। गलती किस तरीके की हो सकती है? सपोज आपने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना था, दिया नहीं। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग चार्ज करना था, किया नहीं। या फिर आपने प्रॉफिट्स को गलत रेशो में डिवाइड कर दिया। तो इस तरीके की कोई भी गलती आपसे हो सकती है। तो उस केस में हम अकाउंट्स को दोबारा से ऑल्टर नहीं करते हैं। हम क्या करते हैं, जो भी हमारी मिस्टेक हुई है उसको करेक्ट करने के लिए हम एक एडजस्टमेंट टेबल बना के कैलकुलेशन करते हैं कि कितने अमाउंट की जो गलती है वो हुई है, और उसके अकॉर्डिंग हम एक एडजस्टमेंट एंट्री पास कर देते हैं। तो ये मेथड फॉलो किया जाता है। हम अकाउंट्स में कभी भी ओवर राइटिंग नहीं कर सकते या उसको क्रॉस नहीं कर सकते, क्योंकि उससे फिर जो अकाउंट्स है उसकी ऑथेंटिसिटी नहीं रहेगी। अगर अकाउंट्स में कोई भी एरर होता है तो हम उसको रेक्टिफाई करने के लिए एडजस्टमेंट एंट्री या रेक्टिफाइंग जो एंट्री है वो पास करते हैं। तो ये जब हम एडजस्टमेंट करते हैं after closing the accounts through entry हम करेंगे, और इसके लिए जो प्रोसीजर हम फॉलो करेंगे that will be of table method. तो उसमें हम क्या करते हैं, हम तीन कॉलम्स बनाते हैं, एक पर्टिकुलर्स के लिए, एक कॉलम होता है हर एक पार्टनर का, और हर एक पार्टनर का हम एक डेबिट और एक क्रेडिट का जो कॉलम है वो बनाते हैं, और एक कॉलम बनाते हैं हम फर्म के लिए। देन जो भी हमारी मिस्टेक्स हुई हैं उसके अकॉर्डिंग हम डेबिट और क्रेडिट करते हैं। जैसे सपोज हमने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना था पर दिया नहीं, देना था तो मतलब पार्टनर्स के अकाउंट में वो क्रेडिट होना चाहिए था, तो पार्टनर्स के अकाउंट में हम उसको क्रेडिट कर देंगे। अगर हमने इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग पार्टनर से चार्ज करना था लेकिन किया नहीं, तो इसका मतलब पार्टनर्स का अकाउंट डेबिट होना चाहिए था, हमने किया नहीं, तो हम पार्टनर्स के अकाउंट को डेबिट कर देंगे। और ये चीज़ हमने अपने लास्ट लेक्चर्स में भी की थी कि जो चीज़ पार्टनर के क्रेडिट में होती है वो चीज़ पी एंड एल के डेबिट साइड में होती है। मतलब जो चीज़ पार्टनर के लिए बेनिफिट है वो फर्म के लिए एक्सपेंस है, और जो चीज़ पार्टनर के लिए एक्सपेंस है वो चीज़ फर्म के लिए बेनिफिट है, मतलब इनकम है फर्म के लिए। तो अगर एक चीज़ पार्टनर के अकाउंट में क्रेडिट हो रही है तो वो फर्म के अकाउंट में डेबिट होगी, और अगर फर्म के अकाउंट में क्रेडिट हो रही है तो पार्टनर के अकाउंट में वो डेबिट होगी। तो यही रूल फॉलो करके हम इस क्वेश्चन को करते हैं। तो इसके क्वेश्चंस देख लेते हैं हम। हम देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर टेन।
A and B are partners in a business sharing profit and losses in the ratio of 3 is to 2. Their capitals on 31st December 2002 after the adjustment of net profits and drawings. Net profit और ड्राइंग्स की एडजस्टमेंट करने के बाद जो कैपिटल है उनकी ऑन थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2002 वो है 15,000 and 12,000 respectively. Later on, it was fi- found out that interest on capital at 5% per annum as provided for in the partnership deed had not been credited to the partners. मतलब आपने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना था 5% से क्रेडिट करना था पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में, लेकिन आपने नहीं किया। Before the distribution of profit. The year net profit amounted to 5400 and partners had withdrawn 1800 each. Instead of altering the signed balance sheet, it was decided to make an adjusting entry to set the matters right, give the necessary journal entry and the statement of details. तो क्वेश्चन देख लेते हैं इसका आ, कैसे हम करेंगे। टेबल हमने एक बनाया और टेबल में एक कॉलम बना पर्टिकुलर्स का, पार्टनर्स दो हैं हमारे, तो एक ए का एक बी का और तीसरा कॉलम बना फर्म का। ए के जो कॉलम बनाया हमने ए का उसमें डेबिट और क्रेडिट, बी का जो कॉलम बनाया उसमें डेबिट और क्रेडिट और फर्म का जो कॉलम बनाया उसमें डेबिट और क्रेडिट हमने कर दिया। अब इसमें हमने क्या-क्या गलती की है, हमने क्या गलती की है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जो हमने देना था वो नहीं दिया हमने। तो अब इसमें एक चीज़ देखिए, अगर आपने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं दिया है इसका मतलब उतने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का जो अमाउंट था वो एक्चुअल में पार्टनर्स में एज अ प्रॉफिट बट गया, क्योंकि वो एक्सपेंस था, आपने एक्सपेंस को माइनस नहीं किया, एक्सपेंस को माइनस नहीं किया तो आपका वो ही चीज़ प्रॉफिट शो हो गई और वही चीज़ आपने पार्टनर्स को क्रेडिट कर दी, जबकि वो क्रेडिट नहीं होनी चाहिए थी एज अ प्रॉफिट, वो क्रेडिट होनी चाहिए थी एज इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। तो जो रेशो है वो डिफरेंट हो जाती है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की अलग परसेंट से रेशो बनेगा और जो आपका प्रॉफिट है वो अलग जो रेशो है उससे डिस्ट्रीब्यूट होता है। तो अब देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे ठीक कर सकते हैं हम। देखिए 15,000 और 12,000 उनकी क्लोजिंग जो है अमाउंट है कैपिटल की, लेकिन हम जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैलकुलेट करते हैं हम करते हैं बिगनिंग की अमाउंट पर। तो सबसे पहले हमने ओपनिंग कैपिटल निकालनी है, लेकिन हमारे पास क्लोजिंग गिवन है, गिवन है तो हम क्वेश्चन को उल्टा करेंगे। तो capital as on thirty first December 2002 A की 15,000 है और ट्वेल्व की 12,000 है बी की। तो इसमें जो है ड्राइंग्स और नेट प्रॉफिट की एडजस्टमेंट करने के बाद ये कैपिटल है। तो ड्राइंग्स आपने माइनस होती है कैपिटल में से, लेकिन हम उल्टा चल रहे हैं ओपनिंग कैपिटल निकालने के लिए तो ड्राइंग्स को हमें ऐड करना पड़ेगा। तो ड्राइंग्स हमने ऐड की 1800 ईच ए की भी 1800 और बी की भी 1800 next share of profit profit कितना है हमारा? 5400 प्रॉफिट को हमने क्या की, क्या करते हैं हम प्रॉफिट को? जब बैलेंस शीट में करते हैं, हम उसको ऐड करते हैं। लेकिन हम उल्टा चल रहे हैं तो उसको क्या करेंगे हम? लेस करेंगे। तो शेयर ऑफ़ प्रॉफिट क्रेडिटेड जो 5400 है, उसे डिवाइड आपने थ्री टू टू की रेशो में किया था तो 5400 को थ्री टू टू की रेशो में डिवाइड किया तो ए का अमाउंट बनता है थ्री टू फोर ज़ीरो और बी का अमाउंट बनता है टू वन सिक्स ज़ीरो तो ये आ गया आपका capital as on first January 2002 अब इस कैपिटल के ऊपर हम फाइव परसेंट से इंटरेस्ट निकालेंगे, जो बनता है six seven eight and five eight two. अब इस चीज़ के लिए एक चीज़ ध्यान रखिए आप, अगर हमने क्लोजिंग कैपिटल निकालते हैं, जब आप बैलेंस शीट बनाते हैं तो क्लोजिंग कैपिटल हम कैसे निकालते हैं? हमने ऊपर ओपनिंग कैपिटल दी होती है, ओपनिंग कैपिटल से हम ड्राइंग्स को लेस करते हैं और उसमें जो हमारा नेट प्रॉफिट होता है, जो डिवाइड होता है पार्टनर्स के बीच में, वो हम ऐड करते हैं। लेकिन जब हम उल्टा चल रहे हैं, क्लोजिंग हमें गिवन है तो हम जहाँ प्लस का साइन था वहाँ माइनस कर देते हैं और जहाँ माइनस था वहाँ प्लस कर देते हैं। तो क्लोजिंग कैपिटल में ड्राइंग्स को ऐड किया और प्रॉफिट को माइनस किया तो आपकी ओपनिंग कैपिटल आ गई। तो अब टेबल में देखते हैं इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हमें पार्टनर्स को देना है। तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पार्टनर्स के अकाउंट में क्रेडिट होगा तो 678 ए के अकाउंट में हो गया और 582 बी के अकाउंट में हो गया और इन दोनों का टोटल हो गया 1260 जो फर्म के अकाउंट में क्या होना चाहिए, डेबिट होना चाहिए। तो फर्म के अकाउंट में हमने उसे डेबिट कर दिया 1260। अब ये जो 1260 का एक्सपेंस है फर्म को जो हुआ, ये एक्सपेंस किसमें डिवाइड होगा? पार्टनर्स में डिवाइड होगा ना, ये लॉस एक तरीके से फर्म को हुआ। तो ये जो 1260 है इसे हम डिवाइड करेंगे between A and B in the profit sharing ratio that is three is to two. तो 1260 को आपने डिवाइड किया थ्री is to to की रेशो में और एक्सपेंस है तो मतलब लॉस हुआ तो पार्टनर्स के अकाउंट में किस तरफ़ जाएगा, डेबिट साइड। तो 756 ए के अकाउंट में और 504 बी के अकाउंट में। उसके बाद हमने दोनों साइड्स को बैलेंस करना है। जब हम दोनों साइड्स को बैलेंस कर रहे हैं तो यहाँ पे डेबिट साइड बड़ी है ए के अकाउंट में और क्रेडिट साइड छोटी है, तो डिफरेंस जो आया हमने क्रेडिट साइड पे लिख दिया 78। सेम तरीके से बी का हमने कैलकुलेट किया, क्रेडिट साइड है 582 और डेबिट साइड है 504, तो बैलेंस करने के लिए डेबिट साइड पे हमने लिख दिया 78 और फर्म का दोनों साइड बैलेंस होगा। अब जब हम एंट्री करेंगे तो एंट्री का क्या रूल है यहाँ पे, अमाउंट तो पता चल गई सेवेंटी एट सेवेंटी एट अब कैसे पता चलेगा कि डेबिट क्या होगा और क्रेडिट क्या होगा? अब आप ये देखिए, जो साइड आपका बड़ा होगा, अब जैसे यहाँ पर जो आपका 756 है वो बड़ा है और 678 छोटा है तो 756 बड़ा है तो जो 78 आप लिखेंगे 78 के साथ साइन जो है वो बड़े साइड का लगेगा। साइन क्या है आपका? डेबिट। तो ए का अकाउंट जो है वो डेबिट होगा 78 रुपीज से। बेसिक लॉजिक जो इसका देखने का वो है ये कि डेबिट मतलब जो पर्सन से आपने लेना है और क्रेडिट जो पर्सन को आपने देना है, तो वही रूल यहाँ पर फॉलो होता है। तो ए का कैपिटल अकाउंट है वो डेबिट हो गया 78 से और बी का जो कैपिटल अकाउंट है वो क्रेडिट हो गया 78 रुपीज से। तो ये हो गई आपकी एडजस्टमेंट एंट्री। नेक्स्ट है हमारा question illustration number 11. After the finalization of accounts of partnership, it is discovered that for the year 2003, 2004 and 2005, interest had been credited upon the partner's capital account at 5% per annum, although no provision is made for interest in the partnership agreement. आपने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दे दिया लेकिन इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना नहीं था। The amounts of interest पर इंटरेस्ट दिए हुए हैं तीनों सालों में तीनों पार्टनर्स के। You are required to put through any adjusting entry on January 1 2006 assuming that the profits are shared in the following proportion. तीनों साल के प्रॉफिट शेयरिंग का जो प्रोपोर्शन है वो दिया हुआ है। अब ये मिस्टेक तीन साल में हुई है तो सेम चीज को हमें तीन साल के लिए टेबल में लिखना पड़ेगा। तो 2003 में आपने कितना कितना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दिया, ये दिया हुआ है। 2003 में 3250, 2100 एंड 900। तो 2003 में इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दिया है आपने लेकिन देना नहीं था, मतलब पार्टनर से वापस लेना है तो उसके अकाउंट में डेबिट होगा। तो 3250, 2100 और 900 टोटल हो गया हमारा 6250। अब ये पार्टनर से जब हमने लिया तो फर्म के क्रेडिट साइड पे जाएगा क्योंकि फर्म को वो चीज़ वापस मिल गई। अब ये चीज़ क्या हुई, फर्म के लिए प्रॉफिट हो गया। अब ये जो फर्म के लिए प्रॉफिट हुई चीज़ ये पार्टनर्स में बंटनी है उनकी प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में। तो 2003 की जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो है one is to two, three is to ten and one is to five. तो ये जो सिक्स टू फाइव जीरो है आप इस रेशो में डिवाइड कर देंगे। तो क्रेडिट पार्टनर्स के अकाउंट में होगा, प्रॉफिट उनको दे रहे हैं तो क्रेडिट होगा। तो three one two five, one eight seven five, one two five zero, तो ये आ गया सिक्स टू फाइव जीरो। आपने पार्टनर्स को दे दिया तो फर्म के अकाउंट में वो डेबिट हो गया। तो सेम तरीके से 2004 के लिए हमने यहाँ पे किया और सेम 2005 के लिए हमने यहाँ किया। उसके बाद वही डेबिट साइड का टोटल, क्रेडिट साइड का टोटल और जो बैलेंस है आपका वो यहाँ पे हमारा आ गया। जैसे ए के अकाउंट में, राम के अकाउंट में हमारा आया है 2530, श्याम के अकाउंट में आया है 1005 और मोहन के अकाउंट में आया है one two one five two फाइव। तो इसका जो एडजस्टमेंट एंट्री है वो हमने यहाँ पे लिख दिया। Ram capital account debit, debit side बड़ी है उसकी, तो two five three zero. Then to Shyam capital account one double zero five and to Mohan capital account one five two five. तो ये थी एडजस्टमेंट एंट्री। तो ये था हमारा टॉपिक एडजस्टमेंट का। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है गारंटी ऑफ प्रॉफिट, इसे हम कंटिन्यू करेंगे हमारे next lecture. Thank you so much.